Hi friends, welcome to the studio kitchen. तो आज हमारे किचन में पहली बार बन रहा है फ्रेंड्स बेसन के लड्डू। बेसन की मोहन थाल मैंने बहुत बार ट्राई की है, बहुत बढ़िया बनती है, पर लड्डू से मुझे थोड़ा सा डर लगता था, इसीलिए आज मैं पहली बार ही इसे ट्राई कर रही हूँ। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। मैंने ले लिया है एक कढ़ाई में आधा कप घी और बेसन ले लेंगे हम 500 ग्राम्स। बेसन को कप्स में अगर हम मेजर करें तो वो थ्री और वन थर्ड कप हो रहा है 500 ग्राम्स। तो मैं आपको सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में लिख कर दे दूँगी फ्रेंड्स। एक और बात, ये मैंने बारीक बेसन नहीं यूज़ किया क्योंकि बेसन के लड्डू वो काफ़ी टाइम चिपक से जाते हैं मुंह में, तो मैंने ये कोर्स वाला बेसन लिया जो मैं नॉर्मली मोहन थाल में यूज़ करती हूँ। तो आप कोई भी चक्की से आप इसको पिसवा सकते हैं। 10 से 15 मिनट भूनने के बाद मैंने इसमें 2 चम्मच घी और ऐड किया है फ्रेंड्स। घी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था और फिर हम इसे मिक्स करते जाएंगे अच्छी तरह से। इसे भूनने में बहुत सारी आपने वीडियोस देखी होंगी फ्रेंड्स, कोई बोलता है 15 मिनट लगता है, 25 मिनट, पर मुझे लिटरली 50 मिनट्स लगे हैं इसे भूनने में आधा किलो बेसन को। तो आप भी उस हिसाब से लेकर चलिए कि ये जल्दी नहीं बनेगा 10-15 मिनट में। एक चम्मच घी हम और ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करके और पका लेना है जब तक बेसन का कलर हल्का सा ब्राउन ना हो जाए और एक बढ़िया सी सुगंध आपके किचन में फैल जाएगी। तो इस तरह से हम एक एक चम्मच घी थोड़ी थोड़ी देर इसे 10 से 15 मिनट भूनने के बाद ऐड कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो एक साथ हमने नहीं ऐड किया, एक साथ सिर्फ हाफ कप ही ऐड किया है। इसे भूनने में काफ़ी टाइम लगता है, अगर ये थोड़ा भी कच्चा रह गया तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा आपके लड्डू का। और पहली बार बना रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि कुछ देर अगर आपको लग रहा है पक गया है तो आप थोड़ा सा इसको टेस्ट करके देखिए कि मुंह में ये कच्चा हो रहा है कि नहीं। एक चम्मच घी लास्ट में हमने और ऐड किया है और जैसे ही हमने घी ऐड किया हमारा बेसन अब थोड़ा-थोड़ा अपना घी रिलीज़ करने लगा है फ्रेंड्स। अब इसे और हमें भूनना है, बंद नहीं करना है इस स्टेज पे भी हमें भूनना, क्योंकि अभी ये पका नहीं है फ्रेंड्स। तो जैसा मैंने आपको बताया, अगर आपको डर लग रहा है मेरी तरह, तो मैंने भी थोड़ा सा इसे टेस्ट किया था, सच बता दूं तो मुझे आइडिया है कि नहीं पका है। ज़्यादा भून देंगे तो बेसन के जलने के भी चांसेस हैं, इसीलिए ध्यान रखिएगा धीमे आंच पे इसे भूनना है आपको और नज़र रखनी है कि बेसन किस हद तक पका है। बेसन जैसे जैसे पक रहा है उसका कलर भी चेंज हो रहा है और वो अपना घी भी रिलीज़ कर रहा है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी पहले कैसी थी और अब कैसी हो गई है। आपको लगे कि बेसन पूरी तरह पकने वाला है और 2 से 4 मिनट ही रह गए हैं तो इसमें हम अपने ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे जो टोटली ऑप्शनल है फ्रेंड्स। मैंने 1/4 कप बादाम लिया है और एक बड़ी चम्मच मेलन सीड्स लिए, यानी मगज़ के बीज। आप जो चाहें ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं और अगर आपको नहीं पसंद है लड्डू में ड्राई फ्रूट्स तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं।
इस तरह से ड्राई फ्रूट्स बेसन की गर्मी में भी पक जाएंगे फ्रेंड्स। अभी हमें इन्हें स्लो आंच पे ही और पकाना है। तीन से चार मिनट में इसे और भूनूंगी ड्राई फ्रूट्स के साथ और उसके बाद हम गैस को बंद करेंगे और उसके बाद भी हमें इसे चलाते रहना है। आप चाहें तो कढ़ाई में रख के इसे चलाएं या किसी और बर्तन में इसे निकाल कर भी उसे हिलाते रहिए ताकि गर्मी से बेसन जल ना जाए। बेसन को आपको हिलाते हिलाते ठंडा करना है और इसमें तीन से चार इलायची कूट के उसका पाउडर डाल देंगे। साथ ही इसमें मिठास के लिए हमें ऐड करना है बूरा चीनी, यानी कि तगार, जो आपको मार्केट में मिलेगी। शायद मैंने तो इसे घर में ही बना लिया था फ्रेंड्स। हम पाउडर्ड चीनी नहीं यूज़ करेंगे इसमें। लड्डुओं में बूरा चीनी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे आप बना के रखेंगे तो कोई भी अगर आप लड्डू फ्रीक्वेंटली बनाते हैं तो उसमें डाल सकते हैं फ्रेंड्स। अब ये हमारा बेसन जब तक रूम टेम्परेचर पे ना आ जाए तब तक इसे हम चलाते रहेंगे। ये है बूरा चीनी, जो चीनी के पाउडर से अलग है फ्रेंड्स। देख सकते हैं आप, ये थोड़ी सी दानेदार होती है तो इससे लड्डुओं का स्वाद बढ़िया आता है। ये मैंने बना लिया था और आज ही बनाया है। ये भी मैंने फर्स्ट टाइम ही ट्राई किया था, स्पेशली बेसन के लड्डू के लिए ही। तो इसे हम ऐड करेंगे दो कप भर के, एकदम दबा दबा के हमने इसे ले लिया है ताकि मिठास में कोई कमी ना रहे हमारे लड्डुओं की। बस जो थोड़ी बहुत और गांठें दिख रही हैं, वैसे तो मैंने इसे मिक्सी में चलाया था, पर एक आध जो रह गई हैं उसे थोड़ा सा हम मसल लेंगे, ये हाथ से हो जाएगा। और बस अच्छी तरह से अपने लड्डू में इसे मिक्स कर लेना है। याद रखें बेसन ठंडा हो चुका हो, रूम टेम्परेचर में हल्का सा एकदम माइल्ड गुनगुना हो तभी इसे डालें, नहीं तो ये मेल्ट हो जाएगा। बूरा चीनी के लिए फ्रेंड्स आप जितनी चीनी लें उससे आधा पानी ले लें, उसे एकदम गाढ़ी चाशनी आपको बना लेनी है। एक चम्मच घी ऐड कर दीजिएगा, उससे अच्छी बनती है बूरा चीनी। और गैस ऑफ करके फिर इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे तो ये क्रिस्टलाइज फिर से होने लगेगा और चीनी के फॉर्म में आ जाएगा। ज़्यादा मोटी गांठें हों तो उसी समय तोड़ लीजिए या मिक्सर में एक बार इसे घुमा लीजिए। बस रेडी है बूरा चीनी। मेरी तरह इंतज़ार मत कीजिएगा कि बेसन के लड्डू कच्चे रहेंगे, जल जाएंगे या कैसे बनेंगे। आप शुरू कीजिए, ये रेसिपी देखिए, इसमें मैंने आपको सारी डिटेल दी है, उस हिसाब से बनाएंगे तो बहुत बढ़िया बनेंगे। पर ये याद रखिएगा, बेसन को भूनने में धीमी आंच का इस्तेमाल करें और थोड़ा सा वक्त दें, कंटिन्यूस इसे चलाते रहें। बीच में थोड़ा सा मैं सजेस्ट करूंगी कि आपको जब लगे कि ये पक गया है तो एक बार टेस्ट करके देखिएगा, उसमें कोई गलत बात नहीं है, तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपका बेसन पक चुका है और तुरंत ही आपको गैस ऑफ कर देनी है। इसे किसी दूसरे बर्तन में निकाल के कंटिन्यूस चलाते रहें जब तक ये रूम टेम्परेचर पे ना आ जाए। और बूरा चीनी आप मार्केट से ख़रीद लीजिए या अमेज़ोन से, मैंने घर पे बनाया है, आप चाहें तो घर पे भी इसे बना सकते हैं। और बस बन जाएगा आपका बेसन का लड्डू घर पे आसानी से।
तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी बताइएगा ज़रूर और बनाइएगा भी ज़रूर। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। Till then thank you for watching my video. Please do like, share and subscribe my channel. Thank you friends.